वेलकम फ्लास 11 चेप्टर अपना फॉर्थ मोशन इने प्लेन काइनमेटेस का सेकंड पार्ट पार्ट अपना सेकंड ठीक है अब पीछे वाड़े लेक्चर के अंदर अपने किया था कुछ वेक्टर पड़े थे वेक्टर से इंटर्ब्रेक्शन किया था स्केलर होता हैडर वेक्टर होता है तीसरा आपने वेला था घैंसर होता है जोग आपने बाद में पड़ेंगे वाद वेद्के जांफां तो इसके विप्लाई होता था कि उसके बाद अपने कुछ टाप के वेक्टर देखेते हैं उसके अंदर लाश्ट में था को लीनियर था को लेनर था आप से निकलते हैं उनको क्या बोलते हैं यहां कह सकते हैं जिनकी टेल क्या हो एक ही पॉइंट के ऊपर को इंसिडेंस हो कि पॉइंट के वपर हैं तो उनको क्या बोलती हैं अब यूनिट वेक्टर देखो गरी हरत ऐगा है एक रीचा थे थे तो हम उन्स यूनिट वेक्टर का मैंगनिट्यू जो होता है वो एक होता है यूनिट वेक्टर वो वेक्टर है जिसका मेगनिट्यूड क्या है एक है ठीक है अब यूनिट वेक्टर है तो इसकी डिरेक्शन अगर एक वेक्टर है अगर अपना पास अगर ये आई यूनिट वेक्टर है और A, अपना कोई और वेक्टर है, ठीक है? I के अपना unit vector को पहली बात तशोक करते है, cap से, ठीक है? एलो नहीं लगाते है, cap लगाते है, इसे बोलते हैं, पर Намच करते हैं, as I cap, ठीक है? अब A vector को इस direction के अंदर है, और अपना i भी के है? इस direction के अंदर है, अपना i cap भी कह है इस direction के अंदर है तो a vector है उसके अंदर क्या क्या होगा भी एक तो a का magnitude होगा a को का direction होगी या नहीं होगी a की direction होगी अब जो a की direction है वो ही किसकी direction है अपने unit vector i की direction है ठीक है unit vector i का magnitude कितना हो भी एक तो मैं क्ये ये बोल सकता हूँ कि A vektor का जो magnitude है वो mode A है और A vektor की जो direction है वो क्या है I cap है क्योंकि I cap भी उसी direction के नद ins tastrea यानि unit vector का काम क्या होता है किसी दूसरे vector की direction show करना किसी दूसरे vector की direction show करना तो I cap बोलूँगा तो A vector किस से बनेगा A magnitude dot है i cap जहाँ पर i cap शो करेगा उसकी direction को क्योंकि i cap का जो magnitude होता है वो तो एक होता है तो unit vector का काम होता है किसी दूसरे vector की direction बताना ठीक है आगे समझ में zero vector zero vector यह होता है कि जब अपन बात करते हैं कि जो अगर यह इसी lecture में अपन देखें कि जब vector add subtract या कुछ भी उनके उपर apply के ज़ता है जैसे दो vector है a plus a a plus b उनको जब add करते हैं तो c जो आएगा वो भी एक vector होगा होगा या नहीं होगा लेकिन case जब ऐसा बन जाए कि दो vector है जो same है दो vector same vector है a और a लेकिन दोनों की direction लगा है तो वो जब add होगे तो किस type से होगे a minus a यानि इस type से होगे a plus minus a negative vector पड़ा था negative vector क्या होता है भी जिसका magnitude same हो जिसके direction लपोजिट हो तो इनको जब add करेंगे तो यह क्या बनेगे इस type से बनेगे जिसका value हैगी 0 तो मैंने बोला vector को जब add दोर सब्डेट करेंगे तो एक वेक्टर आएगा यहां पर value क्या लेए? 0 इसको नाम क्या दिया गया? 0 0 vector वो vector होता है जिसका magnitude 0 हो magnitude 0 हो और जिसकी direction क्या हो? या तो बोल सकते हैं जिसकी कोई direction eleven या बोल सकते हैं वो सभी direction में हो या तो किस्की कोई direction नहों या वो सभी direction के अंदर नो उसकी direction है ठीक है इसका यूज आपने देख लिए वैसे तो वैसे आप एक्स्ट्इड करके भी देख लेंगे आगे कहां पर होता है तो जीनल वेक्टर या नल वेक्टर भी बोलते हैं इसको क्या बोलते है नल वेक्टर नल वेक्टर क्या होता है जिसका मैंक्ट्यूट जीरो और जिसकी डिरेक्शन क्या हो कोई ना हो या हरे डिरेक्शन में हो क्योंकि घर हो कोई डारीक्षैन ना हो ना दौनोग 4 डेलॉट। ऑफ स्टेट होती है तो दोनों यह। अप्रूवक्ड है अब देखो अपना जो आज लु creeping यह है तो अपने पिछयोड करे गया था वो कह यह है आज कह सोपिक है यह वह है व्हेंन दो अदीशन एडिशन यानि दो वेक्टर है उनको एड़ करने के लोग बताई है तो देखो भी वेक्टर है वो दो टाइप से एड़ होते है एक दो होता है ग्राफिकल मेथड एक होता है एनलाइटिकल मेथड ग्राफिकल मेथड होता है जब अपने पास दो वेक्टर दिये गए है उनका ग्राफ बना के एड़ करना ठीक है जो मेट्की बना के कोई ना कोई शेप बना के उनको एड़ करना analytical method होता है जब दो vector पिये गए है उनको एक formula के इसाब से analytical method होता है vector को add करने का एक formula बनाना और ये होता है shape बना की उनको add करना ठीक है इसके formula अलेग होता है ये simple mathematical expression लगता है इसके अंदर formula बनाने पड़ते है vectors को add करने के जब इसमें vector बना दिया एड़ वेक्टर को एड़ करने का formula ना दिया फिर अपन कहीं पर भी उसको apply कर सकते हैं ठीक है तो पहले बात करते हैं कि इसकी graphical method की आप graphical method में जेखो कितने type है graphical method में अपने तीन type होते है पहला जो है वो है triangle of addition triangle of addition second है वो है अपना parallelgram low of addition थोड़ा थोड़ा पड़ेंगे अपने इसका योग कि इतना brief के अंदर ही दिया हुए और तीसरा है अपना polygon low of addition polygon low polygon low of addition ठीक है यह तिन वाज अपने को cover करने है तो सबसे पहले कवर करते हैं कोण सा triangle low statement देखने जाओगी भी बहुत hard है hard मतलब confusing है उसकी language ही कुछ ऐसी है अपन समझते है पहले तो फिर्स की language भी बनाएंगे कि अगर दो वेक्टर है वो इस type से है यह अपना A वेक्टर यह B वेक्टर ठीक है तो बोला गया है triangle low ने बोला है पहला लोग कोण सा अभी कोण सा करने है triangle low तो triangle low के according कि अगर दो वेक्टर किसी triangle की दो side हो तो उन दोनों का resultant होता है वो triangle की तीसरी side होता है और condition यह होती है कि जो triangle की तीसरी resultant की जो direction है वो इनके opposite order में होने चाहिए देखो कैसे बोल रहे अब आपने एक चीज़ पढ़ी होगी parallel shifting of vector vector को कैसे कर सकते है parallel shift कर सकते है अगर दो वेक्टर इस type से shift किया जाए जैसे यह एक बात याद दखो graphical method के अंदर जितनी length का अपने पास arrow है उतनी length का arrow लेन है ठीक है क्योंकि अपन graphical method करें है यहाँ पर analytical नहीं एनलाइटिकल के अंदर तो जो arrow होता है वो represent करने के लिए होता है कि हाँ आपने पास यह vector quantity है ग्राफिकल मेथटिक अंदर जो arrow होता है उसके अंदर मैंने बताया था कि जो arrow की जो tell होती है वो magnitude को शो करती है और arrow का जो head होता है वो direction को शो करता है तो जितना लंबा arrow उतना उसका magnitude ठीक है तो length का आपको same length का लेना है ग्राफिकल मेक्टेडिक उपने को नहीं ले रहा हूं ग्राफिकल मेफड में लोगे एग अब क्या किया आए कि इसके हेड के साथ इसकी टैल को इसके पैलल शिफ्ट कर दिया जाए जितने एंगल से एगर या तो इसको यह अपने पास क्या आगया बी वेक्टर पैरलल शिफ्टिंग से हैड से क्या मिला है या तैल अब देखो ट्रैंगल लो अगर दो वेक्टर किसी ट्रैंगल की दो साइड हो तो उनका जो रिजल्टेंट अब ए और बी का रिजल्टेंट मालो यह है अब इसका एरो कहा लगेगा बोलता है अपोजिट डाइरेक्शन के अंदर मैग्डिटूड होगा वो ट्रैंगल की तीसरी साइड होगा और रिजल्टेंट की जो डाइरेक्शन होगी वो इनके अपोजिट होगी अब देखो यह कैसे जा रहा है ए से इस साइड गया ए से क्या जाया ए का हेड यहाँ पर टैल इस साइड यानि इस साइड जा रहा है कुछ क्या जा रहा है ऐसे जा रहा है ऐसे जा रहा है अब इसका अपोजिट कहां से आएगा अगर आपकी से यहां से ले हो यह इसका क्या होगा opposite यानि इसको जा कहां से रहा ऐसे कि अगर आपने इसके ऐसे रहे हैं यानि एरो कहां बनाए ऐसे तो यह क्या होगा resultant होगा यह क्या होगा resultant होगा language समझ भी आ गई कि अगर दो vector किसी triangle की दो करा दो सबस्क्राइब दो तो उन दोनों वेक्टर का जो resultant होगा वो triangle की तीसरी side होगा और उस triangle के resultant की जो direction है वह इन दोनों के order के अपोeder होगी इन दोनों का order इस side है तो इसके opposite होगी इस side जारे था इसके opposite लाएंगे ठिक है इस इसके पॉजिट नहीं कि यह इसे गया और यहां पर अब यहां पर क्या करें अपने वापस ऐसे लेके हैं यहां पर नहीं होगा उपर होगा कभी आपको ऐसे गए थे फिर ऐसे लेकिया हूँ ठीक है इनीचल पॉइंट से देखना है अपने को आगे समझों तो यह था अपना ट्राइंगल लॉफ एडिशन जिसके अंदर यह अपना रिजल्टेंट है अब इस रिजल्टेंट की वैल्यू होगी वह अगर निकालना चाहिए तो निकाल सकते है अब अब देखो ए और बी थीटा अमेशा कैसा होना चीए भी दो वेक्टर के बीच में एंगल दे रहे हो तो जी रव थीटा पाई या एक सबस्ती थीटा की वैल्यू हमेशा क्या होगी 180 डिग्री से कम लेनी है क्यों लेनी है पता चल गया था बताया था करवारे लेक्टर के अंदर तो यह था अप देखो इसका कुछ एक्जामपल लेते हैं कि अगर कोई अब्जेक्ट है वो चार मीटर नौर्थ में चला अब चार मीटर का मेंगनिटूड वाला यह दो कहां पर नौर्थ में चार मीटर नौर्ट चलके वो कहां गया भी तीन मीटर वैस्ट के अंदर गया अब ग्राफ मना रहे हो तो मेंगनिटूड एरो की टेल की इसाब से लंबा लेने हैं वैस्ट में गया भी ठीक है अब देखो इसका जो रिजेल्टेंट होगा वो कैसे निकलेगा यह दो ट्रैंगल की साइड अगर ए वेक्टर मानू इसको ए वेक्टर 4 मीटर इन नोर्थ एंड बी वेक्टर 3 मीटर इन वेस्ट अब इनका जो रिजेल्टेंट होगा वो तीसरी लेंथ होगी ट्रैंगल की तीसरी लेंथ होगी यह अपना रिजेल्टेंट होगा इस रिजेल्टेंट की वेल्यू कहां से आएगी भी यह 90 डिगरी एंगल बन रहा है तो आर की वेल्यू होगी पहले कहां निकालोगे र का मैगनिट्यूड तो र का मैगनिट्यूड कैसे निकलेगा भी र के इसका हाइपोटेनियस है तो र की स्क्वेर इक्वल टू एक के मैगनिट्यूड की स्क्वेर प्लस बी के मैगनिट्यूड की स्क्वेर जो कितना आजाएगा Saph, आजाएगा 5 meters आजाएगा और का altitude कितना है बी 5 meters आजाएगा ठीक है अब azarchon कौण चीहोगी तो ही मूझ यह को चीहे थो क्रिए थो अपन बता रहे थे W's profit का इंघव्टा अप उछा बेस चाहरो तो यह कितना होता है भी 37 होता है अगर बेस तीन हो तो यह 30 53 होता है यहां पर चाहरो यह शिफ्ट हो जाए तो 53 वरना 37 तो इसकी वैल्यू निकाल सकते हो क्या लगा होगे टैन थीटा कितना है भी 3 by 4 थीटा इस इकल टू टैन इन्वर्स 3 by 4 जिसकी वैल्यू 37 डिगरी होती है तो यह था अपना एंगल निकालने का फॉर्मूला पहले निकालना है मैंगनिटूड फिर निकालनी है डैरेक्शन आगे समझ में इतना ही है अपना ट्र उसके बाद देखते हैं क्या उसके बाद अपना कौन सा था पैरलेल ग्राम के लो में देखो क्या बताएं भी इसमें मान रहे था कि दो वेक्टर है जो पैरलल शिफ्ट करके अपन एक पॉइंट के उपर ला रहे हैं और किस टाइब से ला रहे हैं कि एक का head दूसरे की tail एक का head दूसरे की tail अगर ये बोले कि दो concurrent vector है भई पहले ग्राम में बोला जाए कि दो concurrent vector है इस type से ये b vector ये a vector इनके बीच का angle theta ठीक है तो ये क्या हो दो अगर क्या हो concurrent vector हो अगर उनसे अपन एक parallel gram form करे उनसे क्या करें भी एक parallel gram ये क्या अपना parallel gram form करे ठीक है तो क्या हो आगे देखो अगर parallel gram form करे तो उनका जो resultant होगा parallel gram कर लो ये बोलता है कि अगर दो concurrent vector है जो किसी theta angle से tail से tail मिला हुए है tail के साथ tail coincide on की ठीक है तो उनका जो resultant होगा वो क्या है उस parallel gram का diagonal होगा उस parallel gram का diagonal होगा अब parallel gram के दो diagonal हो सकते हैं एक तो ये बाला और एक ये बाला तो दो vector अगर coincide हो concurrent हो उनका resultant होगा parallel gram का diagonal और वो वाला diagonal होगा जो कहां से निकलता हो जापे उन दोनों की tail मिल रही हो दोनों vector की तो जापे उन दोनों की यहां बोल सकते हैं जापे दोनों vector coincide हो तो यहां पे दोनों vector coincide है यहां से निकलने वाला जो diagonal है वो क्या होगा भी resultant होगा resultant होगा कौन सा R value A plus B और उसकी direction कौन सी होगी जिस direction के साथ अगर यह मान लो कितना angle है alpha तो बोलेंगे R vector की जो direction है वो A की respect में alpha angle है और B की direction में मान लेते हैं कितना theta minus self पक्र देना या beta बोल देना आ रहा है समझ में यानि parallel gram का अगर दो vector है दोनों concurrent है एक point से निकल रहे है और parallel gram form कर रहे है इस tab से parallel gram तो parallel gram का जो diagonal होगा वो resultant देगा ठीक है कौन सा diagonal देगा जो दो vector के coincide point से निकल रहे है तीसरी बात resultant की direction वो होगी जो एक के साथ या B के साथ angle मना रहे है ठीक है निकालते है क्या question लेते है देखो यह a vector है यह अपना b vector है a vector माल लेते हैं अपना 40 meter यह माल लेते हैं 30 meter ठीक है तो यह क्या बनाएंगी भी एक है parallel gram form कर रहे है उस parallel gram का यह diagonal होगा यह diagonal कौन सा होगा r r की value कितनी होगी a plus b ठीक है magnitude लेने जाओगे तो r vector का magnitude equal to a vector का magnitude plus b vector का magnitude तो r होगा वो कितना होगा b a plus b करोगे तो कितना हैगा 70 meter आएगा ठीक है आगया कितना आएगा पहले क्या करोगे इस triangle का base मनाओगे triangle की value निकालोगे इससे इस triangle की value निकालोगे rk से 70 आएगा के इससे 70 तो फिर सिदा ही जुड़ गया scalar लगा लिए अपन ने अपन तो scalar निकालके इसका 40 plus 30 करें है इसका base कितना मनोगे 40 parallel shifting लगाओगे parallel shifting मानके इसका क्या मनोगे base इस base से क्या निकालोगे b resultant ये triangle बनाओगे triangle से r निकालोगे समझ में आ रहा है ठीक है ये अपना parallel gram लो triangle लो से ही तीनो निकलेंगे polygon बाड़ा भी parallel gram बाड़ा भी ठीक है अब a plus b बोला है ये निकल जाएगा इस type से triangle से क्योंकि ये parallel shift करके इस base को यहाँ पे लिएएगे अब देखो अगर बोले a minus b निकालो a minus b addition तो पढ़े है subtraction और बताओ भी कैसे होगा तो a minus b कैसे निकलेगा अपन पढ़े है vector law of addition आपने पढ़ा होगा negative vector यानि b vector है positive b vector है वो negative b vector हो सकता है सिर्फ क्या change करने से direction change करने से सिर्फ क्या direction change करने से direction change करने से b vector हो negative b vector हो सकता है अगर b vector इस direction के अंदर है उसको पीछे वड़ी direction के अंदर ले गई magnitude same रखते हुए 30 meter तो यह क्या बन जाएगा भी negative b vector बन जाएगा क्योंकि इसकी direction change होगी अब जो resultant होगा वो वी किस direction में होगा parallel gram बढ़ाएगा इस side resultant होगा यह वाड़ा अब यह जो r निकलेगा वो कैसे निकलेगा भी a plus minus b vector यानि आप यह क्यों सोच रहे हो कि इसको negative करें है इसको subtract करें है आपको यह सोचना है कि हम इसको क्या कर रहे है एड करें है तो एड करेंगे तो यह क्या बन जाएगा भी a vector minus a b vector बन जाएगा अब इस a vector minus b vector की value अपने निकाल सकते हैं आ रहा है समझ में यह था parallel gram low ठीक है अब देखो parallel gram low भी हो गया आपको बस इसको उपरूपर से देखना है इसके आएगा आपके analytical method जहाँ पर addition करोगे तो graphical से जादा analytical method यूज करेंगे अपन और इसका जो direction होगी resultant की वह भी कहाँ पर होगी ठीटा के इसाब से होगी ठीटा लेंगे ना जैसे triangle के अंदर लिया था वैसे इसके अंदर ठीटा लेके चलेंगे आगे समझ में क्या आगे देखो आगे अपना पॉलीगन लो पॉलीगन लो देखो क्या होता है कि अगर अपने दो वेक्टर का एडिशन की अभी तक अगर अगर देखो दो वेक्टर से ज्यादा वेक्टर है वह किसी प्लेन के अंदर हो ठीक है किसी प्लेन में हो या पैलल शिफ्टिंग करके अपने को लाने पड़े अगर चार वेक्टर हो है वह इस ताइप से है A B C B चार वेक्टर है अपने पास या तीन वेक्टर जितने भी ले सकते हो आप ले लो ठीक है एक पॉलिगन मढ़ाना है पॉलिगन का मतलब क्या होता है C जीवेक्टिकल कर दे कि अदर लेक्ट आएंगी इनको जब शेप बनेगी वो क्या बनेगी एक प्लेन के अंदर लेके आएंगे इनको कि यह अपना डी सी वेक्टर एक वेक्टर कहां से ओपॉइंट से कॉंकुरेंट वेक्टर है चाहरो निकले अब इनको जब एड किया जाए तो कैसे एड करेंगे देखो कि जब इनको बोला जाए चाहरो ग्याट करेंगे लगाते है अपना पॉलीगन लो पॉलीगन लो कहता है कि चारों वेक्टर को एक दूसरे की टेल के उपर एक दूसरे के टेल से हैड मिलाते हुए पैललल शिफ्टिंग करो तो एक वेक्टर अपना यह था इसकी head से tail मिलानी है कि इसकी B की लेकिन parallel shifting करते हुए अब B की किसके साथ B की tail मिलानी है इसके head के साथ parallel shifting करते हुए तो इसको इसी type से ऐसे लेके आएंगे ठीक है तो इसको पाँपे लेके यह B vector अब C की tail मिलानी है किसके साथ भी इसके head के साथ तो इसको थोड़ा उपर करके यहां पे लेके आएंगी तो इसके head में लेगे यानि C को कैसे लेके आएं भी यह C vector आए अपना last में क्या पचा D, एक 30 जा देखने पैलल shifting करते हुए angle जो अपना वो same रहेगा अब पैलल shifting करते हुए इसकी head को किसके साथ मिला हुए इसके tail के साथ तो यह क्या है अपना एक polygon form होगा ठीक है इस polygon की जो resultant होगा यह triangle लो जो पढ़ा था अपने उसे का एक extended form है polygon लो ठीक है triangle लो का extended form है polygon लो जिसके अंदर अपने क्या बोला था कि triangle लो का resultant निकलेगा जो ट्राइंगल लों का रिजफें निकलेगा वो कैसे निकलेगा इनकी ओर्डर के आपोजिट में इनके पोजिट ओडर के आपोजिट में जो है इस टाइप से अपना वोजिट नहींद लेकर खेंगे इस तो यह क्या बनेगा इस भी अपना सब्सक्राइब को जोड़ेंगे आगे समझ में यह था अपना पॉलीगन लो सिंपल सिंपल उनका उपर उपर से याद रखने हैं अपने को ठीक है ज्यादा उनको याद रखने रहें तो यह था पॉलीगन लो पहले ग्राम और साथ यूज और उनके साथ आप कुछ और बंदेशन होता है वह कम्यूटेटियों होता है कम्यूटेटिकम मतलब आवेक्टर प्लस वीग्तर ट G anytime इसे बोलते हैं commutation चाहिए B प्लस A करतो चाहिए A प्लस B करतो दूसरा है associative यानि A प्लस B प्लस C एक्वल होता है A प्लस B प्लस C के इसे बोलते है associative यह भी टर्म के सही है दो चीज़ आद देखने हैं आपको ठीक है अब commutative का देखो तो देख दो अगर अपने पास यह था वी वेक्टर है यह A वेक्टर है तो इसका लिए जेल्टेट जो निकल रहा था वो कैसे निकल रहा था जेल्टेट जी A प्लस B अगर इस वेक्टर A को पहले शिफ्ट करके किस डेरेक्शन में लिए आई इस ताइप से लिए तो इसका जो रिजेल्टेट निकलेगा वो कैसे निकलेगा भी B प्लस A क्योंकि अपने पहले क्या फॉर्म किया B, B की टैल से क्या मिलाया A का add तो इन दोनों से क्या प्रूव हो रहा है कि जो वेक्टर लो है एडिशन का वो क्या होता है भी और इसी टैप से क्या होता है वो असोशेटिव होता है तो यह पड़ा अपने ग्राफिकल मेथेड ओफ वेक्टर लोव एडिशन अब कर पढ़ेंगे अनलाइटिकल मेथेड जिसके अंदर अपन फॉर्मुले फॉर्म करेंगे वेक्टर को add करने का इसके अंदर आपने को ग्राफिकल मेथेड केंदे चर्फ एक चीज यहां दखिणी है कि ग्राफ के अंदर वेक्टर होगा उसका जो टेल है वो मैगनिट्वड को शो करेगा और हैड करेगा उसकी डैरेक्शन को जिसकी उजय से जितना ज़्यादा मेगनिटूड होगा उतनी लंबा अपने को क्या लेना है एलो लेना है ठीक है